नमस्कार दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो है जूगिली ग्राउंड अगे बढ़ते हुए हम पहुच जाते हैं भूज बाइपास रोड और ये है एर्पोर्ट सरकल एर्पोर्ट सरकल से थोड़ा ही लेफ्ट की ओर आगे बढ़ते हम पहुच जाते हैं से पहले एक चोटा सा गाव आता है जिसका नाम है हरीपर हरीपर एक बहुत ही चोटा और प्यारा गाव है बात करते हैं टपकेस्वरी की वहां पे टपकेस्वरी माता का मंदीर है और उपर हम ट्रेकिंग करके जो अपना नेचर का बढ़िया सा फील है वो हम ले सकते हैं ट आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगेगा एंज्जॉय कीजिए अगर अगरे अगरे अब सब्सक्राइब आप सबीका फिर से एक बार एक फिट एंड फ्रेश एपिसोड में और आज मैं आया हूं टपके स्वरी जो है भूच से 15 किलो मेटर अगर कि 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 तबके सुरी फेमस है यहां पे स्पेसियली ट्रैकिंग के लिए यहां पे तबके सुरी माता का मंदीर भी है और अभी यहां से ट्रैकिंग की शरुवात होती है और हमें जाना है वहां पर यहां से अपने को ट्रैकिंग करके उपर पहुचना है जो कि बहुत ही हाड वर्क जैसा काम है अभी में लास्ट में आया था तब यहां से आया था यहां से चलते हैं यहां से अभी तो सिर्फ बीस पसंड ही हुआ ऐसा समझ लो और में जो लास्ट में जो है न वह बहुत ही हाड है कि अभी में आपको बता दूँ कि हमने बाइक रखा है वहां पर वहां से अपन आए हैं और यह पूरा टपकेश्वरी का एरिया है नीचे वह माता का मंदीर है और यह वाला जो आप देख रहे हो उपर गुफा जैसा वह यहां का वैसे थोड़ा में पॉइंट है वहां पर बैठके फील ले सकते हो और यह भी बारिश के बाद बहुत अच्छा हो जाता है लेकिन अभी पंद्रा मिनीट के ट्रेकिंग के बाद फाइनली अपन यहां पे तो आ गए हैं अभी और भी उपर जाना है संबाल संबाल के अभी इसको भी क्रॉस करना है इतना मुश्किल काम है यहां पर ट्रेकिंग करने का लेकिन आप सामके टाइम में आओगे तो आपको बहुत मजा हैगा अभी जो मैं सीन आपको दिखाऊंगा यहां से वह तो अच्छा है ही लेकिन उपर से जो सीन है ना वह बहुत बढ़ी है अभी यह मेरे पीछे देख रहे हो वह बहुत ही खूबसूरत है फोटोग्राफी के लिए आर उपर वहां पर जो गुफा है वहां पर अभी कबुतर बैठा है वह तपस्या कर रहा है गंड गोर यहां पर बैठके कुछ है तो नहीं न अंदर हलो इतना ही है यहां पर ऐसा कहा जाता है कि 5000 साल पहले संथ प्रणयराम बैठा गए अब यह देखने के बाद और भी इससे भी ऊपर जाने का है अपने को अपने को और वहां पर लिखा हुआ है अभी यहां से जो है वह बहुत ही वह मैंने से स्वाइड में अपना बेर गिल उसको यहां पर आना चाहिए अभी यहां से जाने का रास्ता है यहां पर जब भी वह आएगा यहां पर जब भी ट्रेकिंग करेंगा तभी उसको पता चलेगा कि बाहर है तो थीच है जो है वह इंडिया में है और समय क्याशित की अपने को एक्सप्लोर करने का है का तो आप समझ रहे हैं वहांसे हम आई है सीन यहां पर पीछे पहाड है और यहां से ऐसा लगता है कि आज में उपर आस्मा नीचे वाला फील्ड है यहां से देखो और इसे कहते हैं सच्छा वाला प्यार देख रहे हो बंदो का प्यार अभी यहां का सबसे जो हाड एरिया है यहां से होके यहां के वहां जो ऊपर पहाड यह ना वहां पे अपने को पहुचने का है और यहांसे दीरे दीरे कदम एक भी स्लिफ हुआ तो नीचे देख रहे हो ना वै या जी बड़ा सा पहाड और यह हमारा कदम चलते हुए एक दो तीन और अभी थोड़ा मामला रिस्की है रिस्क है यहां का सबसे मुश्किल एरिया है उपर आने के लिए ने को संभाल संभाल के यहां पर आना पड़ता है और पीछे भी आप देख सकते हो और और भी थोड़ा उपर जाने का है कि अब इस यहां पर आप पॉइंट आफ अब के शवरी भूज नहीं पर सामने पूरा भूज है यहां पर बहुत सारे कपल फ्रेंड्स फैमिली घुमने आते हैं और यहां पर वैसे तो साम की टाइम में आना चाहिए और पानी का एक बोटल चाहिए जो आम लोग बूल गए अभी बहुत ही प्यास लगी है ठीक है उपर बैठके जो फील लेना होता है जिसको वह वहां पर आता है तो आप भी एक बार आईए वह जो नीचाब रास्ता देख रहे हो यह वाला वहां से आपका भाई तो पैर को तीन बजे आया है यहां पर एक्स्प्लोर करने का जो अब यहां तक आपने व्लॉग देखी लिया तो आपको अच्छा लगा होगा इंट्रेस्टिंग लगा होगा तब ही आपने देखा है तो लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए किसी को टपकेश वरी आना हो तो यहां पर सभी अपन ने डीटेल दिया जितना हुआ उतना तो थ वीडियो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाइबाइज जाए हिंट